नमस्कार दोस्तों, HINDI NEWS AFFAIRS में आपका स्वागत है।
दोस्तों, भारत देश के लिए एक बहुत ही गर्व करने वाली एक खबर आ रही है। दरअसल वो एक खबर यह है भारतीय कंपनी Tata Group को लेकर के। दरअसल दोस्तों, भारतीय कंपनी Tata Group की जो टोटल वैल्यू हो गई है मार्केट की, वो 350 बिलियन डॉलर को क्रॉस कर चुकी है। ये बहुत ही सुखद खबर है। ये हर एक भारतीय को गर्व होता है ऐसे देश के विकास में Tata Group का बहुत बड़ा योगदान है। Tata Group दरअसल सिर्फ देश के लिए ही सोचता है, वो अपने प्रॉफिट का एक बड़ा पोर्शन दान कर देता है। आइए दोस्तों समझते हैं कि पूरी खबर है क्या। दरअसल दोस्तों अभी खबर ये आ रही है कि Tata Group की जो मार्केट वैल्यूएशन है वो साढ़े तीन सौ बिलियन डॉलर को क्रॉस कर चुकी है। साढ़े तीन सौ बिलियन डॉलर कितना होता है, अब इससे ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पूरे पाकिस्तान की जो वैल्यू है वो 340 बिलियन डॉलर की है। अब आप ये सोचिए कि हमारे, हम भारत और पाकिस्तान एक समय पे ही आज़ाद हुए हैं। आज भारत की सिर्फ एक कंपनी इतनी बड़ी हो गई कि पूरे के पूरे अगर पाकिस्तान की वैल्यूएशन को मिला लिया जाए तो उससे ज़्यादा है, मतलब पूरे पाकिस्तान को ख़रीदा जा सकता है, ऐसा आप समझ लीजिए। अब दोस्तों बात यह है कि पाकिस्तान इतना पिछड़ क्यों गया और भारत इतना आगे कैसे निकल गया, इसकी भी व्याख्या होनी चाहिए। दरअसल बात यह है कि पाकिस्तान के पास कोई विजन नहीं है, बस उसके पास एक ही चीज़ है कि भारत का विरोध करना है। भारत की विरोध के लिए वो किसी भी हद तक जा सकता है, इसलिए वहाँ पे उसने कभी अपने डेवलपमेंट के लिए आगे सोचा ही नहीं, सिर्फ भारत को किसी तरह से वो टांग खींचना चाहता है। और भारत ने अपनी हमेशा जो फोकस किया है वो इंफ्रास्ट्रक्चर पर फोकस किया है, उसने अपने यहाँ लोगों को एजुकेशन देने पर फोकस किया है। हमारे यहाँ एक प्रॉपर एक नीति बनाकर आगे बढ़े हैं, तब हम भारत देश आगे बढ़ रहा है। ऐसे ही नहीं हमारा दुनिया में मान सम्मान हो रहा है आज के टाइम पर। अब आप ये अंदाज़ा लगा लीजिए कि पाकिस्तान में कितना कर्जा है। दरअसल पाकिस्तान में 2011 में जो पर व्यक्ति जो कर्जा था ये हुआ करता था 823 डॉलर, हर एक व्यक्ति पर कर्जा हुआ करता था 2011 में। लेकिन आज 2023 में ये कर्जा बढ़ के 1122 डॉलर हो गया है हर एक व्यक्ति पे। अब अंदाज़ा लगा लीजिए कि पाकिस्तान का कर्जा कितनी तेज़ी में बढ़ा हुआ है। हालांकि ये भारत के लिए भी कहीं ना कहीं दुखद चीज़ें हैं। दुखद इसलिए क्योंकि जब पाकिस्तान में हर एक चीज़ बुरी होंगी तो उसका असर कहीं ना कहीं हमारे ऊपर होगा, क्योंकि पाकिस्तान हमारा पड़ोसी देश है। पड़ोसी देश है, जब वहाँ पे बेरोजगारी ज़्यादा से ज़्यादा होगी तो हमारे यहाँ घटनाएं ज़्यादा बढ़ जाएंगी, क्योंकि कहीं ना कहीं वो लोग कुछ अच्छा नहीं करेंगे, भारत के लिए कुछ बुरा ही करेंगे। क्रॉस बॉर्डर गतिविधियाँ बढ़ेंगी, वो भारत के लिए कहीं ना कहीं दिक्कत देने वाली ही चीज़ें होंगी।
अब इससे अंदाज़ा लगा लिए कि हमारे पास चीन से कभी कोई नहीं आता है, कोई किसी भी तरह की परेशानी पैदा करता है, कहीं कोई आतंकवादी नहीं हमें मिलता चीन से। क्यों? क्योंकि चीन हमसे बहुत आगे है इकॉनमी वाइज, विश्व की दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। वहाँ पे प्रति व्यक्ति आय हमसे ज़्यादा है, लोग वहाँ पे हमसे ज़्यादा खुश हैं। हालांकि आजकल वहाँ पे थोड़ा आर्थिक मंदी टाइप की चीज़ चल रही है, लोगों की रोज़गार जा रहे हैं, लेकिन वो फिर भी हमसे बहुत आगे हैं। ये सब होने के बावजूद वहाँ की स्टॉक मार्केट फेल हो रही है, लगातार नीचे जा रही है। चीन की इस वक्त पैसों से थोड़ी सी तकलीफ़ है चीन में, लेकिन फिर भी वो भारत से बहुत आगे हैं अभी वो। हमको चीन तक पहुँचने में बहुत टाइम लगेगा अभी, चीन बहुत डेवलप है। वहीं पाकिस्तान की अगर बात करें तो पाकिस्तान एक फेल्ड नेशन है। अब ये समझ लीजिए कि वहाँ कुछ है नहीं, तो कहीं ना कहीं हमारे लिए भी तो तकलीफ़ वाली चीज़ें हैं। तो दोस्तों इससे हमें कहीं ना कहीं बहुत सावधान रहना है और हम लोगों को ये प्रे करना चाहिए कि पाकिस्तान इतना अपने में बिज़ी रहे कि वो भारत की तरफ ना देखे, वो इतना तो कम से कम खुश रहे, वो कर्जे से मुक्त रहे, बहुत ज़्यादा फ्री भी ना हो, क्योंकि ज़्यादा भी फ्री हो जाएगा तो भी वो हमारे लिए परेशानी पैदा करेगा। इसलिए वो इतना फ्री रहे कि वो हमारी तरफ ना सोचे और अपने में ही बिजी हो जाए, बस इतना हो जाए। दोस्तों आगे और अगर कुछ ऐसी ही न्यूज़ आती है तो मैं आपके लिए और भी वीडियो लेकर आऊँगा। धन्यवाद।
दोस्तों आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें।